आज हम देखेंगे absorption laws. इनमें हम lambert लॉ देखेंगे, बियर्स लॉ देखेंगे और दोनों का कॉम्बिनेशन lambert बियर लॉ देखेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं Lambert law. When a beam of monochromatic light is allowed to pass through a transparent medium, यानी कि जब भी कोई मोनोक्रोमेटिक लाइट किसी भी ट्रांसपेरेंट मीडियम से पास आउट होती है तब the rate of decrease of intensity of the incident light with the thickness of the medium is directly proportional to the intensity of incident light. यानी कि जब भी किसी मीडियम से लाइट पास होती है, इंसिडेंट लाइट जब पास होती है तब वो उसकी जो इंटेंसिटी है वो डिक्रीज होती है। जैसे जैसे थिकनेस बढ़ती जाएगी वैसे वैसे उसकी इंटेंसिटी डिक्रीज होती जाएगी और वो इंटेंसिटी जो, जो डिक्रीज हो रही है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है इंटेंसिटी ऑफ इंसिडेंट लाइट से। यानी कि आसान भाषा में मैं समझाऊं तो मैं ऐसा कह सकता हूं कि देखिए, the rate of decrease of the intensity यानी कि डी आई डिक्रीज हो रही है इंटेंसिटी, इसलिए मैं इसको माइनस लिखूंगा। With the thickness of the medium यानी कि T, T for thickness is directly proportional to the intensity of incident radiation. यानी कि जो थिकनेस ज्यादा ज्यादा बढ़ रही है तब इंटेंसिटी घट रही है, वो इंटेंसिटी के ऊपर डिपेंडेंट है। किसकी इंटेंसिटी से? इंसिडेंट लाइट की इंटेंसिटी पे। तो इसको मैथमेटिकली हम इस प्रकार लिख सकते हैं, minus D I by D T is proportional to I. ये आपको आई दिख रहा है, यह है इंटेंसिटी ऑफ इंसिडेंट लाइट है, टी जो है थिकनेस है, आई का तो मैंने बता दिया, यह है intensity of intensity of incident light. तो याद रहे lambert लॉ क्या कहता है, जैसे जैसे मीडियम की थिकनेस बढ़ती है वैसे वैसे intensity of incident light decrease होती है, और वो कितनी डिक्रीज होती है वो किसके ऊपर डिपेंड करता है, वो इंटेंसिटी ऑफ इंसिडेंट लाइट पे डिपेंड करता है, यानी कि उसके प्रोपोर्शनल है। देखिए आकृति के अनुसार हम देखते हैं, देखिए आपके सामने एक डायग्राम है, ये जो आई जीरो है ये इंटेंसिटी ऑफ इंसिडेंट लाइट है, ये हमारा सैंपल है, ये पूरा हमारा सैंपल है। इसमें जो सॉल्यूशन फिल कर, करा गया है वो कलर्ड होना चाहिए, यानी कि इसके ऊपर जब लाइट गिरे तो कुछ एब्सॉर्ब होना चाहिए, ट्रांसपेरेंट नहीं होना चाहिए।
सो ये I T है, यानी कि ये लाइट जो है वो ट्रांसमिट हो रही है, यहाँ से एंटर होगी, यहाँ से ट्रांसमिट होगी, कुछ यहाँ पे एब्सॉर्ब होगी। ये जो एब्सॉर्ब होगी वो किसके ऊपर डिपेंडेंट है? ये आई जीरो के ऊपर डिपेंडेंट है, आप देख सकते हैं। और दूसरी बात, यहाँ पे बात कर रहा हूँ इंटेंसिटी की। इंटेंसिटी और एनर्जी दोनों डिफरेंट चीजें हैं, ये आपको याद रखना है। इंटेंसिटी किसे कहते हैं? इंटेंसिटी फॉर एग्जांपल मैं आपको एक, ये हमारा कोई एक सैंपल है ऐसा मान लीजिए, और सैंपल में कोई ये इमेजिन करिए कोई एक वन सेंटीमीटर पार्ट है, वन सेंटीमीटर एरिया है, एरिया है वन सेंटीमीटर ऐसा मान लीजिए, मान लीजिए वन सेंटीमीटर स्क्वायर एरिया है। तो इसके ऊपर एक सेकंड में कितने फोटॉन्स गिर रहे हैं उसको मैं उसको इंटेंसिटी बोलूंगा। यानी कि फिक्स्ड एरिया के अंदर एक सेकंड में कितने फोटोन गिर रहे हैं उसको क्या बोलते हैं? उसको इंटेंसिटी बोलते हैं। एनर्जी क्या होती है? एनर्जी तो फिक्स होती है, एनर्जी प्रोपोर्शनल होती है फ्रीक्वेंसी के, यानी कि फ्रीक्वेंसी बदलेगी वैसे एनर्जी बदलेगी, जितनी ज़्यादा फ्रीक्वेंसी उतनी ज़्यादा एनर्जी, और वो होती है वन अपॉन लेमड़ा, यानी कि वेवलेंथ के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है, यानी कि वेवलेंथ ज़्यादा होगी तो एनर्जी कम होगी, क्योंकि हमने इक्वेशन पढ़ाई है E is equal to H C upon lambda. यहाँ पे आप देख सकते हैं एनर्जी और लेमड़ा दोनों इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। सो मैं बात कर रहा था यहाँ पे इंटेंसिटी की, तो यहाँ पे इमेजिन कर ली ये एक सेंटीमीटर एरिया है, वहां पे मैं पांच फोटोन एक सेकंड में गिरा रहा हूं और दूसरी बार मैं यहाँ पे दस फोटोन गिरा रहा हूं, तो मैं ऐसा कह सकता हूं कि इंटेंसिटी मैंने बढ़ा दी है, इंटेंसिटी को मैंने इंक्रीज कर दिया है, क्योंकि एक सेकंड के अंदर एक सेंटीमीटर स्क्वायर एरिया में ज्यादा फोटोन गिरने पड़, पड़ गए। तो आपको याद रखना है इंटेंसिटी और एनर्जी दोनों ही डिफरेंट चीजें हैं। अब हम इसका सॉल्यूशन निकालते हैं, इसको डिराइव करते हैं lambert बियर लॉ को। तो सबसे पहले इक्वेशन क्या था, हमने लिखा था, हमने लिखा था minus D I by D T is proportional to I. ऐसा क्यों लिखा था हमने? क्योंकि हमारा जो lambert लॉ है वो ऐसा कहता है कि जो decrease in intensity with the thickness of the medium is directly proportional to intensity of incident radiation. इसलिए हमने डिक्रीज होती इंटेंसिटी को दर्शाने के लिए हमने यहाँ पे माइनस साइन ऐड किया है। अब देखें, अब मैं क्या करता हूँ, ये प्रोपोर्शनलिटी की साइन है उसको मैं रिमूव कर देता हूँ, तो इस प्रकार हो जाएगा minus D I by D T is equal to K into I. जब भी हम प्रोपोर्शनलिटी की साइन रिमूव करते हैं, कोई कांस्टेंट ऐड करना होता है, तो मैंने यहाँ पे कांस्टेंट के ऐड कर दिया है। अब मैं आई को नीचे ले आता हूँ तो ये हो जाएगा D I by I is equal to K into D T, ऐसा हो गया। सिंपल है, मैंने आई को नीचे लाया है। अब मैं ये जो माइनस की साइन है वो सामने की ओर में भेज देता हूं, तो ऐसा हो जाएगा D I upon I is equal to minus K into D T, ऐसा हो जाएगा। अब मैं इसको इंटीग्रेशन करता हूं। मैं क्या करता हूं, टेकिंग इंटीग्रेशन। पर क्वेश्चन ये है कहां से कहां से इंटीग्रेशन में करूं। तो देखें, ये है हमारा सैंपल, इमेजिन कर लीजिए ये है हमारा सैंपल जिसके अंदर मैंने सॉल्यूशन फिल करा, करा हुआ है। ये है हमारा लाइट सोर्स, ये है हमारा लाइट सोर्स जहां से मोनोक्रोमेटिक लाइट निकलती है और ये सीधा जाएगा। इसको हम क्या बोलते हैं, अंदर जा रही है लाइट, इसको आई जीरो बोलेंगे, इंसिडेंट लाइट। और यहां से ट्रांसमिट होगी, I T बोलेंगे इसको, ये इसको बोलेंगे हम ट्रांसमिटेड लाइट, क्योंकि इसमें से ट्रांसमिट हो चुकी है। ये जो लंबाई है, लेंथ है सैंपल की, उसको हम टी बोलेंगे, यानी कि यहां से जीरो, जीरो से लेके टी तक की लंबाई है, इसलिए इसको थिकनेस को हम बोलेंगे टी। देखिए अब तो इंटेंसिटी का जो इंटीग्रेशन है हम कहां से लेंगे, हमें इंटेंसिटी यहाँ पे मेजर करनी है। जब ये एंटर होती है आई जीरो से लेके जब एग्जिट होती है I T तक, वहां तक की इंटेंसिटी हमको मेजर करनी है। इसलिए हम जो इंटीग्रेशन है वो आई ज़ीरो से लेके I T तक लगाएँगे। तो अब हम यहाँ लिखेंगे integration D I upon I, कहाँ से कहाँ, आई ज़ीरो से लेके I T तक। ऐसा करें, क्यों करेंगे? क्योंकि हम यहाँ पे इंटीग्रेशन कर रहे हैं इंटेंसिटी का, तो इंटेंसिटी, इंटेंसिटी जो है वो आई ज़ीरो से आती है और आई, आई ज़ीरो से ट्रांसमिट होकर I T की तरफ जाती है, यानी कि I T से ट्रांसमिट होती है। सो आई ज़ीरो से लेके I T तक, इसलिए हम इसको ऐसे लिखेंगे, is equal to हो जाएगा माइनस के और डी टी। यहाँ पे इंटीग्रेशन किस प्रकार करेंगे हम, थिकनेस जीरो से लेके टी तक, ये हो गया डी टी, ऐसा हो जाएगा। अभी हमें को पता है, अभी हम इंटीग्रेशन किसी भी चीज का करें, फॉर एग्जांपल हम integration of one upon x d x कर रहे हैं, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, एल एन एक्स आ जाएगा, ये आपको मालूम है। सेम चीज हम यहाँ पे करते हैं, यहाँ पे एक्स की जगह पे आई है, तो हम क्या लिखेंगे, इसको लिखेंगे एल एन आई लिखेंगे, और यहाँ पे लिमिट हम ऐड करेंगे। अपर लिमिट है वो I T है, लोअर लिमिट है वो आई ज़ीरो है। लोअर लिमिट, लिमिट जो होती है वो नीचे लिखी जाती है और अपर, अपर लिमिट है वो ऊपर लिखी जाती है। सेम here minus के, ये टी है, डी टी का जो इंटीग्रेशन होगा वो टी होगा, के कॉन्स्टेंट है इसलिए इसका इंटीग्रेशन हम नहीं लिखते। अपर लिमिट टी है, लोअर लिमिट ज़ीरो है। समझ में आ गया होगा आपको। अब हम क्या करते हैं, ये जो एल एन आई है वहां पे पहले हम I T add करेंगे, फिर माइनस करके आई ज़ीरो ऐड करेंगे। सबसे पहले I T add करते हैं, तो किस तरह लिखा जाएगा, एल एन आई की जगह लिखेंगे I T, बाद में माइनस करेंगे और आई ज़ीरो लिखेंगे और लिखेंगे एल एन आई ज़ीरो, यानी कि upper limit minus lower limit. यहाँ पे हमने आई, ये जो आई है उसकी जगह, जगह पे हमने पहले I T upper limit डाल की, डाली, फिर उसके बाद माइनस करके लोअर, लोअर लिमिट ऐड की। तो ये हो गया माइनस के, और यहाँ पे टी, पहले यहाँ पे अपर लिमिट टी की जगह, फिर लोअर लिमिट जो है ज़ीरो वो ऐड करेंगे। तो इस प्रकार हो जाएगा L N I T minus L N I zero.
is equal to minus K T, ऐसा हो जाएगा। टी माइनस ज़ीरो टी होगा, तो ऐसा हो गया। अब हमको पता है एक लॉग का रूल कि लॉग में जब भी माइनस की साइन आती है तब क्या होता है, डिवाइड होता है। यानी कि लॉग ए माइनस बी को हम क्या लिख सकते हैं, log A divided by B भी लिख सकते हैं। तो सिमिलर सिचुएशन में हम यहाँ पे भी क्या लिखेंगे, L N I T minus L N I zero को हम L N I T upon I zero लिख सकते हैं, is equal to ये हो गया माइनस के टी हो गया। अब देखें ये जो एल एन है, अगर मैं इसको रिमूव करना चाहता हूं तब क्या होगा, तब मैं जो सामने की जो साइड है वहां पे मैंने E, E to the power लिखना पड़ता है। देखिए किस प्रकार, यहाँ पे मैं एल एन को रिमूव करता हूँ तो यह इस, इस प्रकार होगा I T upon I zero is equal to ये जो माइनस के टी है वो हो जाएगा E to the power of minus K T. यानी कि जब भी आप एल एन को रिमूव करते हैं तब सामने की जो चीज है वो ई के पावर में चली जाती है, ई के घा-, घात में चली जाती है। सो ये के टी जो माइनस के टी है वो हो जाएगा E raise to minus K T, E to the power of minus K T हो जाएगा। और मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ, I T is equal to I zero into E raise to minus K T, इस प्रकार भी मैं लिख सकता हूँ। इसको हम बोलेंगे इक्वेशन वन। तो ये हमारा lambert लॉ का इक्वेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, किस प्रकार आया है ये आपको समझना पड़ेगा। बहुत ही इजी है, थोड़े सा मैथमेटिक्स है, ज़्यादा कुछ है नहीं। अब देखते हैं आगे, ये था lambert लॉ। अब जो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज है, जो the ratio of transmitted light to the incident light is called transmittance. यानी कि ट्रांसमिटेड लाइट को हमने I T लिखा था और इंसिडेंट लाइट को हमने आई जीरो लिखा था, तो उसका जो ये रेशियो है उसको बोलेंगे हम ट्रांसमिटेंस। ये आपको याद रखना है कि ट्रांसमिटेंस किसे कहते हैं। तो ट्रांसमिटेंस है T is equal to I T upon I zero. यहाँ पे I T है ट्रांसमिटेड लाइट और आई जीरो है इंसिडेंट लाइट, ये आपको याद रखना है। और अंत में हमने लिखा था I T is equal to I zero into e raise to minus K T, ऐसा लिखा था हमने आखिर में। यह है lambert लॉ, ये भी आपको याद होना चाहिए। ये दो इंपॉर्टेंट चीजें हैं lambert लॉ में। पहली ये इक्वेशन है और दूसरी जो चीज है वो ये ट्रांसमिटेंस है। ये आपको बराबर से याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है ये। अब आगे देखते हैं, तो ratio of I zero upon I T, तो log of ratio of I zero upon I T, it is known as absorption. यानी कि अगर मैं log I zero upon I T लिखूं तो उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम बोलेंगे एब्सॉर्बेंस। तो देख लीजिए ट्रांसमिटेंस और एब्सॉर्प्शन में क्या डिफरेंस है। ट्रांसमिटेंस में I T upon I zero होता है और एब्सॉर्प्शन में क्या होता है, log I zero upon I T. ये लॉग आपको भूलना नहीं है, ये लॉग आपको भूलना नहीं है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, ये आपको याद रखनी है। और दूसरी बात मैं यहां पे लिखता हूं, ये है, ये हमारा फाइनल इक्वेशन था जिसमें हमने लिखा था I T upon I zero is equal to e raise to minus K T, ऐसा लिखा था। ये इससे पहले का इक्वेशन है, देखिए ये रहा equation I T upon I zero is equal to e raise to minus K T, ये हमने लिखा था। अब देखें, अभी हमने, अभी अभी हमने बोला है कि I T upon I zero उसको हम क्या बोलते हैं, ट्रांसमिटेंस बोलते हैं। I T upon I zero इसको क्या बोलते हैं, ट्रांसमिटेंस बोलते हैं। सो इस टी लिख सकते हैं इसके बराबर, इसके बराबर। सो ये हो गया T is equal to e raise to minus K T. ये कहाँ से आया टी, ये वैल्यू है। ये जो I T upon I zero दिख रहा है उसको क्या बोलते हैं, ट्रांसमिटेंस बोलते हैं। अभी अभी मैंने समझाया। तो इसके बराबर हम टी लिख सकते हैं। सो ये टी इज इक्वल टू हो गया e raise to minus K T. और हमको अगर ई को रिमूव करना है तो सामने की साइड क्या हो जाएगा, एल एन हो जाएगा, एग्जैक्टली अपोजिट। जब एल एन हम रिमूव करते हैं तो साम-, सामने की जो साइड है वहां पे ई टू द पावर हो जाता है। तो सिमिलरली अगर हमको e to the power remove करना है तो सामने की साइड पे क्या आ जाएगा, एल एन आ जाएगा। तो इस प्रकार भी हम लिख सकते हैं L N T is equal to minus K T. यह बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, इसको आपको याद रखनी है।
तो दूसरा इक्वेशन ये है, ये भी है कि L N T is equal to क्या होता है, माइनस के टी होता है। कैसे आया ये? क्योंकि हमने अगर e to the power of minus K T में से ई को रिमूव करना है तो सामने की साइड हमको एल एन लिखना पड़ेगा, ये मैथ्स का रूल है। सो ये हो गया L N T is equal to minus K T. अब देखते हैं ये जो ए है उसके इज इक्वल टू होगा माइनस लॉग टी, ये भी आपको याद रखना है। दूसरी चीज है इंपॉर्टेंट, देखें ए इज इक्वल टू क्या होगा, माइनस लॉग टी है, ये भी आपको याद रखना है। ये क्या है, ये है एब्सॉर्बेंस है, ये भी चीज भी आपको याद रखनी है। एब्सॉर्प्शन हम किस प्रकार लिखते थे, एब्सॉर्प्शन ए को हम लिखते थे log I zero upon I T, ऐसा मैंने अभी आपको पढ़ाया था। तो ये दोनों एब्सॉर्बेंस के इस इक्वेशन है, ये भी आपको याद रखने हैं। अब आगे देखते हैं, अभी हम देखते हैं बियर्स लॉ। ये था lambert लॉ। बियर्स लॉ क्या कहता है? The absorption constant K is directly proportional to the concentration of the solution. यानी कि बियर्स लॉ ये कहता है कि जो एब्सॉर्प्शन कांस्टेंट के है, जो अभी हमने लिखा था के, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कॉन्सेंट्रेशन सी के। एकदम आसान लॉ है बियर्स का। lambert ने क्या कहा था? lambert ने ये कहा था कि जो इंटेंसिटी ऑफ इंसिडेंट लाइट है वो थिकनेस बढ़ने से जो डिक्रीज होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है इंटेंसिटी ऑफ इंसिडेंट लाइट से। यानी कि वो उसने ऐसा बताया lambert ने कि यहाँ पे इंटेंसिटी ऑफ इंसिडेंट लाइट जवाबदार है। अगर किसी भी मीडियम की थिकनेस के साथ इंटेंसिटी डिक्रीज होती है तो। बियर ने क्या कहा? बियर ने ऐसा कहा कि जो कांस्टेंट के है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कॉन्सेंट्रेशन ऑफ द सॉल्यूशन से, यानी कि K is proportional to C, C यानी कि सॉल्यूशन, के कांस्टेंट है। अभी भी हमने बोला कि कोई भी अगर हम प्रोपोर्शनलिटी की साइन रिमूव करेंगे तो क्या आ जाएगा, कांस्टेंट आ जाएगा कोई भी। तो यहाँ पे के तो हमने ऑलरेडी लिख चुके हैं, तो हम नया कांस्टेंट ऐड करेंगे, इसको हम ऐड करेंगे एप्सिलॉन, ये हो गया एप्सिलॉन सी, यानी कि ये इक्वेशन नंबर थ्री हो गया। के इज इक्वल टू हो जाएगा epsilon C. So Beer law इस प्रकार है कि जो एब्सॉर्प्शन कांस्टेंट के है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कॉन्सेंट्रेशन ऑफ द सॉल्यूशन के। सो ये के इज इक्वल टू हो गया एप्सिलॉन सी।
तो अब अगर दोनों को मिला दे तो क्या होता है, तो बन जाता है lambert beer लॉ। यहाँ पे lambert लॉ को भी लेंगे प्लस कॉन्सेंट्रेशन वाला जो बियर का पार्ट है वो भी ऐड करेंगे तो बन जाएगा lambert beer लॉ। तो lambert beer लॉ इस प्रकार है, the decreasing rate of intensity of incident light is directly proportional to the thickness of the absorbing medium and concentration of the cell. यानी कि lambert लॉ का भी आ गया कि जो डिक्रीजिंग रेट ऑफ इंटेंसिटी है इंसिडेंट लाइट की वो थिकनेस ऑफ द मीडियम से प्रोपोर्शनल है, और दूसरा क्या, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ द सेल के भी प्रोपोर्शनल है। यानी कि जितना कॉन्सेंट्रेशन जाएगा बढ़ेगा उतनी इंटेंसिटी डिक्रीज होगी। आ, बहुत ही इजी बात है। इमेजिन करिए, मैं आपको एक सिनेरियो देता हूँ। इमेजिन करिए कोई हमारे पास ये आयरन की एक सीट्स है, एक के बाद एक कई सीट्स लगाई है, और हमारे साथ यहाँ पे कोई एक गन है। यहाँ से अगर मैं फायरिंग करूँगा तो पहले इस आयरन की सीट पे गोली लगेगी, फिर इसके बाद, इसके बाद तीसरी पे, और ऐसे ऐसे कहीं तो ये रुक जाएगी गोली, आखिरी तक गोली नहीं पहुंचेगी। क्यों ऐसा हुआ? क्योंकि आगे की जो सीट्स है वो क्या कर रही है, जो इंटेंसिटी है वो एब्सॉर्ब कर रही है, इंटेंसिटी को एब्सॉर्ब कर रही है। तो इसी प्रकार जैसे जैसे इंटेंसिटी बढ़ती जाएगी वैसे वैसे, सॉरी, जैसे जैसे थिकनेस बढ़ती जाएगी वैसे वैसे इंटेंसिटी डिक्रीज हो, हो जाएगी। यानी कि अगर हम, अ, लंबी आयरन की प्लेट्स लगा दें 15-20 मीटर की और वहां पे हम गोली लगाए तो वो गोली है वो पूरी जो आयरन की जो सीट्स है, जो प्लेट्स है, उनको भेद नहीं सकती। क्यों? क्योंकि थिकनेस बहुत ज़्यादा हो गई है। उसी, इसी प्रकार से इंटेंसिटी भी अगर थिकनेस बढ़ जाए तब डिक्रीज होती जाती है। जैसे जैसे थिकनेस बढ़ेगी वैसे वैसे इंटेंसिटी भी डिक्रीज होगी। ऐसा lambert ने कहा था। बियर ने उसमें ऐड कर दिया। बियर ने क्या कहा, not only thickness is responsible for decrease in intensity, concentration is also responsible. यानी कि जैसे जैसे कॉन्सेंट्रेशन भी बढ़ेगा वैसे वैसे इंटेंसिटी भी डिक्रीज होगी। तो आखिर में हमने ये इक्वेशन लिया था कि minus L N T is equal to K T, ये हमने आखिर में लिखा था। हमको पता है minus L N T is equal to तो ए है। आप आगे का इक्वेशन देखिए, हमने A is equal to minus L N T लिखा है। So A is equal to हो गया Minus A is equal to हो गया के टी, क्योंकि यहाँ पे माइनस की साइन है, माइनस की साइन को मैं दूसरी साइड जाने देता हूँ तो क्या हो जाएगा, A is equal to minus K T हो गया। हमको पता है के इज इक्वल टू तो क्या है, K is proportional to तो K is proportional to C था, सो के इज इक्वल टू हो गया एप्सिलॉन सी। अभी अभी हमने पढ़ा बियर लॉ में, अब देखें ये बियर लॉ में हमने अभी अभी लिखा है K is proportional to C, so ये के हो गया एप्सिलॉन सी, सो ये के हो गया एप्सिलॉन सी। अब देख सकते हैं ये लग, यहाँ लिखा है मैंने K is equal to epsilon C. तो के अगर K is equal to epsilon C है तो के के जगह पे मैं क्या लिखूंगा, एप्सिलॉन सी लिखूंगा। सॉरी ये minus L N T is equal to A है, सो ये A is equal to K T हो जाएगा। यहाँ पे याद रखें minus L N T is equal to A है, सो यहाँ पे माइनस निशानी जो हमने ड्रॉ की है उसकी, उसके बराबर ही ए है, यानी कि minus L N T total अगर माइनस एल एन टी है उसके बराबर ए है, तो A is equal to K T हो गया, A is equal to K T हो गया, तो के इज इक्वल टू क्या है, एप्सिलॉन सी है, सो ए इज इक्वल टू हो जाएगा एप्सिलॉन सी और टी, ये हो गया A is equal to epsilon C T. कैसे आया फिर से मैं आपको बताता हूं कैसे आया ये, ध्यान से समझिए इसको। हमने लिखा था minus L N T is equal to K T, ऐसा हमने लिखा था, और ये माइनस एल एन टी है उसके बराबर तो ए है, तो A is equal to K T हो गया। समझ में आया मैं क्या कह रहा हूँ? ये जो माइनस एल एन टी है उसके बराबर ए है, तो A is equal to K T हो गया, और के इज इक्वल टू तो एप्सिलॉन सी है, सो ये epsilon C T, so A हो, ए इज इक्वल टू हो गया एप्सिलॉन सी टी। इसको हम बोलेंगे lambert beer लॉ। यहाँ पे ए है वो एब्सॉर्प्शन है, उसको ऑप्टिकल डेंसिटी भी बोला जा सकता है। अब देखते हैं यूनिट क्या होगा एप्सिलॉन का। तो हमें पता है A is equal to epsilon C, C T, अभी भी हमने डिराइव किया है। तो एप्सिलॉन इज इक्वल टू हो, हो जाएगा A upon C T. A जो है वो यूनिटलेस होता है क्योंकि उसमें I zero upon I T है, दोनों आई है तो दोनों कैंसिल हो जाएगा, उसका यूनिट कोई नहीं होगा। तो यहाँ पे वन लिख सकते हैं क्योंकि उसका कोई यूनिट नहीं है। और सी यानी कॉन्सेंट्रेशन है, कॉन्सेंट्रेशन का यूनिट हमें पता है मोल्स पर लीटर होगा। सो सी के बराबर हम लिख सकते हैं मोल्स पर लीटर। और थिकनेस है वो मीटर सेंटीमीटर में होती है, तो हमने सेंटीमीटर में ऐड की है। सो ये हो गया सेंटीमीटर।
ज़्यादातर सेंटीमीटर में होगी, मीटर तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा। So epsilon is equal to हो जाएगा, ये लीटर ऊपर चला जाएगा, so litre upon mole into centimetre. So epsilon is equal to हो जाएगा litre upon mole into centimetre. So ये है यूनिट का एप्सिलॉन का। अब लिमिटेशन देखते हैं। तो भाई lambert law, Lambert Beer law जो है उसकी जो कुछ लिमिटेशन है उनमें से सबसे पहली जो लिमिटेशन है वो ये है कि ये डाइल्यूट सॉल्यूशन के लिए ही इंपॉर्टेंट है, कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन के लिए ये इंपॉर्टेंट नहीं है, उसके ऊपर ये एप्लीकेबल नहीं है। दूसरा, ये जो lambert बियर लॉ है वो कोई टेम्परेचर या नेचर ऑफ सॉल्वेंट या वेवलेंथ के बारे में कोई आइडिया नहीं देता। It does not give any idea about effect of temperature, nature of solvent या वेवलेंथ। टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो क्या होगा, नेचर ऑफ द सॉल्वेंट बदलेंगे तो क्या होगा, वेवलेंथ हम बदले तो क्या होगा, ये कोई हमें इसके बारे में कोई ये जानकारी नहीं देता है lambert बियर लॉ। ये सस्पेंशन के लिए भी एप्लीकेबल नहीं है। सस्पेंशन यानी कि इमेजिन करिए हमारे पास एक कांच का गिलास है, उसमें पानी भरा हुआ है, अगर इसमें मिट्टी डाल दे तो मिट्टी, मिट्टी है वो नीचे बैठ जाएगी, तो उसको हम बोलेंगे सस्पेंशन, इसके लिए एप्लीकेबल नहीं है। अगर जो एब्सॉर्बिंग मॉलिक्यूल्स है वो उसको, उसमें जो कीटोइनोल टाउटोमर्स है यानी कि इक्विलिब्रियम है, कीटोइनोमल, कीटो इनोल टाउटोमेरिज्म है, तो ये उनके लिए एप्लीकेबल नहीं है। कीटो इनोल टाउटोमेरिज्म हमको पता है, एक कीटो फॉर्म होता है, एक इनोल फॉर्म होता है, दोनों एक, एक दूसरे में इक्विलिब्रियम में होते हैं, उनके लिए ये एप्लीकेबल नहीं है। और जो फ्लोरोसेंट कंपाउंड्स है उनके लिए भी ये एप्लीकेबल नहीं है। सो ये था हमारा lambert बियर लॉ।